बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर कांग्रेस द्वारा शुरू की गई यूपी जोड़ो की यात्रा का आज समापन हुआ। यात्रा की शुरुआत 20 दिसंबर से सहारनपुर में मां शाकंभरी देवी की दर्शन के साथ हुई थी। इस 15 दिन की यात्रा में कांग्रेस के नेताओं ने उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में लोगों से जनसंपर्क करते हुए समर्थन मांगने का काम किया था। आज लखनऊ के अलग अलग क्षेत्र से होकर ये यात्रा हजार कार्यकर्ताओं के साथ शहीद स्मारक पर समाप्त हो गई।
लोकसभा चुनाव 2024 के देखते हुए उत्तर प्रदेश कांग्रेस ने यूपी जोड़ो यात्रा की शुरुआत की थी और ये यात्रा भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी की तर्ज पर यूपी जोड़ो यात्रा बनाई गई थी और ये यात्रा 20 दिसंबर से सहारनपुर से शाकंभरी देवी दर्शन के बाद शुरू हुई थी और यात्रा कांग्रेस नेताओं यूपी के लोगों से संपर्क किया था। लोकसभा चुनाव की जीत हासिल करने के लिए उनका समर्थन मांगने के लिए लगभग 15 दिन की यात्रा निकाली गई थी और ये बता दें कि 12 जनवरी यानी कह सकते हैं कि आज जो है 6 जनवरी को इस यात्रा का राजधानी लखनऊ में समापन हो रहा है और ये कहा सकता है उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में ये यात्रा निकाली गई थी और ये कहा जा सकता है कि यात्रा काफी उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों से होकर समर्थन मांगते हुए लखनऊ पहुंच चुकी है और यात्रा का समापन हो गया है। और ये कहा जा सकता है कि इस यूपी जोड़ो यात्रा में तमाम कार्यकर्ता नेता कांग्रेस के मौजूद रहे और ये कहा सकता है कि एक यात्रा में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार राय समेत प्रमोद तिवारी राज्यसभा सांसद समेत तमाम नेता इस कह सकते हैं कि इस यात्रा में शामिल हैं। और ये तस्वीरें हैं यूपी जोड़ो यात्रा की जो कि आज समाप्त हो चुकी है और इसकी आज यहाँ पर समाप्ति हुई थी। लोग ये कहा सकता है कि लगातार कांग्रेस उत्तर प्रदेश समेत देश के अलग अलग राज्यों में वो समर्थन मांगने के लिए लोकसभा चुनाव को देखते हुए समर्थन मांगने के लिए इस तरह की यात्राएं कर रहे हैं। और इसके बाद यूपी जोड़ो यात्रा के बाद राहुल गांधी अपनी भारत न्याय यात्रा को शुरू करने जाएंगे। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ मैं तेज सिंह, ANB news, लखनऊ।
की शुरुआत होगी यहाँ पे यूपी में, और हम सब लोग पूरी ताकत के साथ, आप देखना 2024 में भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ कर
कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा का आज समापन है और अजय राय के नेतृत्व में जो उत्तर प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में ये यूपी जोड़ो यात्रा का समापन है। हमारे साथ बातचीत अजय राय जी है। सर, समर्थन मांगने के लिए, जनता के समर्थन मांगने के लिए आप लोगों ने एक लंबी यात्रा की है।
फेंकेंगे। कम से कम 1000 किलोमीटर के ऊपर से यात्रा हम लोग करके आए हैं। आप देख रहे हैं 2 दिन से लखनऊ में हैं और भरपूर प्यार समर्थन हम सबको, आम जनता का, लोगों का, हमारे लोगों का, सबका समर्थन मिल रहा है। इस सरकार के अत्याचार अन्याय के खिलाफ पूरा का पूरा समर्थन आम आदमी, साधारण आदमी, किसान, मजदूर, महिलाएं, पुरुष, नौजवान, सबका समर्थन मिल रहा है। और ये सरकार अपने लोगों से, हमारी बच्चियों से बलात्कार कराती है। भाजपा के लोग बलात्कारी हैं। ये बनारस के अंदर प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में 3 लोगों ने, भाजपा के लोगों ने हमारे IT की बिटिया के साथ बलात्कार किया और उसको केवल खानापूर्ति करने के लिए गिरफ्तारी की गई। कोई कार्रवाई नहीं हो रही, कोई भी उनको रिमांड पे नहीं लिया गया और केवल और केवल फर्जी इनकाउंटर कराए गए। कल जो इनकाउंटर हुआ है वो भी फर्जी है, उसकी भी सरकार जांच करावे। निश्चित तौर से ऐसे लोग जो आज केवल और केवल अपने विरोधियों का दमन कर रहे हैं, उनको मार रहे हैं, उनको जेल के अंदर डाल रहे हैं।
साहब, कितना समर्थन मिला जनता का, क्या
अब ये आप देख सकते हैं लखनऊ के अंदर पूरा हुजूम उमड़ा है, पूरा सहयोग, सबका प्यार मिल रहा है।
आगे किस तरह की तैयारी रहेगी? न्याय यात्रा भी राहुल गांधी
आगे तैयारी, राहुल जी की यात्रा अभूतपूर्व यात्रा होगी। इस हिंदुस्तान के अंदर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा इतिहास लिखेगी।
राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा इतिहास लिखेगी और यूपी जोड़ो यात्रा का समर्थन साफ तौर पर दिखाई दिए, ये कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार राय ने कहा। और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी लगातार उत्तर प्रदेश समेत देश के अलग अलग राज्यों में जनता को बरगलाने का काम कर रही है और ये यूपी जोड़ो यात्रा का समर्थन आज साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। कैमरा पर्सन सौरभ साथ में तेज सिंह, ANB news, लखनऊ।